बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास जो ECM है इसका नंबर है E D C one six C thirty nine. इस ECM का यूज़ महिंद्रा और हुंडई की गाड़ियों में किया गया है। हालांकि जो हुंडई में और महिंद्रा में जो यूज़ किया गया है, इन दोनों ECM के अंदर 90% सेम है, थोड़ा सा फ़र्क है। क्या फ़र्क है इसके बारे में डिस्कस करेंगे आज। और स्पेशली जो आज हमारा टॉपिक है इस ECM का injector section. इस ECM में injector section के लिए और ECM की कंपैरिजन में, तुलना में थोड़ा सा फ़र्क है। यहाँ पर एक driver IC का यूज़ किया गया है। क्या है driver IC, किस तरह वर्क करती है, injector IC को कितने वोल्ट की सप्लाई की ज़रूरत होती है, इन सभी बातों पे आज आपसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इस ECM को हम ओपन करते हैं और इसका बोर्ड आपके सामने लाकर दिखाते हैं। तो ये हमने ECM को ओपन कर लिया है। E D C one six C thirty nine ECM है ये। इसके अंदर जो injector IC लगी होती है वो ये रहती है। इसका ये नंबर है 30520। ये injector IC है, बिल्कुल अच्छे से देख लें। और इसके बराबर में ये है driver IC। Driver IC है, driver IC के ऊपर लिखा होता है एल नाइन एट फाइव सिक्स, ठीक है। ये महिंद्रा है का ECM है। महिंद्रा के अंदर एक IC लगी होती है, जबकि हुंडई के ECM के अंदर ये दो IC लगी होती है, nine eight five, nine eight five six, दो IC लगी होती हैं, एक नीचे IC लगी होती है। हुंडई के अंदर जो वरना 400 है, एक IC यही वाली IC एक यहाँ पर लगी मिलेगी, ठीक है। और इसके अंदर ये driver IC कहलाती, एक driver IC का यूज़ ये किया जाता है ऊपर। ये भी होती है 9856 नंबर की IC होती है। महिंद्रा में एक होता है और हुंडई वाले ECM के अंदर ये दो IC, यानी कि वरना 400, 410, 400 में एक IC यहाँ पर सेम नंबर की दो IC लगी होंगी। यही फ़र्क है महिंद्रा के और हुंडई के ECM में। इस injector section में सप्लाई रिक्वायरमेंट्स क्या है, कितनी सप्लाई पर ये वर्क करती है, ये हमें बहुत अच्छे से याद रखना चाहिए। इसकी जो पिन नंबर 27 रहती है, पिन नंबर 1 इसकी यहाँ पर होगी, पिन नंबर 1 ये आप देखिए, पिन नंबर 1 ये है। तो इस IC की जो सप्लाई की REQUREMENT है, इस स्पेशली दो तरह की सप्लाइयाँ तो चाहिए ही होती हैं। पहली सप्लाई होती है इसकी 5 वोल्ट सप्लाई है, दूसरी सप्लाई 12 वोल्ट सप्लाई, ठीक है। जो 5 वोल्ट सप्लाई है वो इसकी पिन नंबर 27 पे आनी चाहिए। आप चाहें तो लिख लीजिए, इसकी सप्लाई इन पिंस पर आनी ही चाहिए। अगर ये सप्लाई नहीं आई तो ये आईसी अपने आउटपुट नहीं निकालेगी, जिससे INJECTOR SECTION WORK नहीं करेगा और 48 वोल्ट भी नहीं बन पाएंगे। ठीक है, तो इन पिंस पर 5 वोल्ट सप्लाई पावर आईसी से आती है, ये भी ध्यान रखें, पावर आईसी से 5 वोल्ट सप्लाई आएगी, वो 5 वोल्ट सप्लाई बिल्कुल ओके होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि 5 वोल्ट सप्लाई यहाँ तक नहीं आ पाती, बीच का ट्रैक कट जाता है। कई बार ऐसा होता है 2 या 3 पिन पे तो 5 वोल्ट सप्लाई आती है, लेकिन और बाकी पिन पर सप्लाई नहीं आती है। ठीक है, तो इन सारी पिन्स पर सप्लाई ज़रूर चेक करिएगा। उसके बाद आप 48 वोल्ट नहीं बनना है या INJECTOR SECTION काम नहीं कर रहा है उसके बारे में सोचिएगा। तो आप लिख लीजिएगा कि पिन नंबर 27 पे 5 वोल्ट सप्लाई है, 32 पे 5 वोल्ट सप्लाई है, 39 पे भी 5 वोल्ट सप्लाई है, पिन नंबर 40 पे भी 5 वोल्ट सप्लाई है और 48 पे 5 वोल्ट सप्लाई है। बराबर INJECTOR IC की इन इन पिन्स पर 5 वोल्ट सप्लाई का होना लाजमी है। इसके साथ साथ इसकी पिन नंबर होती है 12, पिन नंबर होती है 12 और 12 पे भी 12 वोल्ट सप्लाई चाहिए। पिन नंबर 12 पर 12 वोल्ट सप्लाई चाहिए, जो बैटरी की तरफ से आती है वो चाहिए। ये सप्लाई इस पर होना चाहिए, राइट, तभी ये अपने आउटपुट निकालेगी, ऐसे ही अपने आउटपुट वगैरह आउट नहीं करेगी। ठीक है, ये INJECTOR IC है। दूसरे ECM आपने अभी तक देखे होंगे तो उसमें क्या होता है, ये डायरेक्ट INJECTOR IC जो इंजेक्टर के मॉसफेट होते हैं उनके गेट पर ड्राइव प्रोवाइड कराती है, बीच में एक रेजिस्टेंस लगा होता है। लेकिन इस वाले ECM के अंदर ऐसा नहीं है, इस ECM के अंदर ऐसा नहीं है। इस ECM में बीच में जो DRIVER IC का यूज़ किया गया है, 9856 वाली DRIVER IC का यूज़ किया गया है। तो ये बीच में एक तरह का मीडिएटर का काम करती है। इंजेक्टर मॉसफेट और INJECTOR IC के बीच में ये एक मीडिएटर का काम करती है। इसी तरह से, और इसी मीडिएटर को हम बोलते हैं DRIVER IC, इसको बोलते हैं DRIVER IC। इसी तरीके से ये भी है DRIVER IC है 9856। यहाँ से सिग्नल जाते कहाँ पर है, तो उसके लिए आपका ये इंजेक्टर सेक्शन रहा। ठीक है, ये मॉसफेट लगे हैं इंजेक्टर के लिए, तो उस आईसी से यहाँ पर सिग्नल पल्स इनके गेट पर आती है और गेट पर लगी होती है रेजिस्टेंस। ये जो रेजिस्टेंस लगी हुई है ये वाली, ठीक है। अच्छा, दूसरा फ़र्क इसमें क्या है इस ECM के अंदर और वरना 400 के अंदर, ये जो लगा होता है यूपी ट्वेंटी, यूपी ट्वेंटी इसे बोलते हैं, डायोड होता है। ठीक है, ये दो लगे होते हैं, महिंद्रा में एक है, जबकि वरना 400 410 में ये दो लगे होते हैं। बस यही फ़र्क है वरना 400 में और यानी कि हुंडई के ECM में और महिंद्रा के ECM में। एक बार और बता दें कि इस ECM के अंदर जो आईसी है INJECTOR IC है, INJECTOR IC को पावर आईसी से, यह पावर आईसी, पावर आईसी से इस INJECTOR IC को 5 वोल्ट सप्लाई की ज़रूरत होती है। इसकी पिन्स होती हैं 27, 32, 39, 40 एंड 48 और इसको ज़रूरत होती है 12 वोल्ट सप्लाई की भी, तो वो इसकी पिन नंबर 12 पर आती है। इस आईसी के साथ में यूज़ किया जाता है driver IC 9856। ये एक मीडिएटर आईसी है और महिंद्रा में एक और हुंडई में दो आईसी का यूज़ किया जाता है। इसी तरह से एक आईसी यहाँ पर हुंडई में यूज़ की जाती है, महिंद्रा में एक। ये driver IC कहलाती हैं। कभी भी ड्राइवर वर्ड आए कोड में या इस तरह का कोई फॉल्ट आए तो INJECTOR IC के साथ साथ में इस driver IC को भी चेक कर लेना चाहिए। इस आईसी की डिटेल्स क्या है, किस पिन पे क्या वोल्टेज आते हैं, कौन सी पिन आउटपुट है, इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और जो भाई एडमिशन लेना चाहते हैं, हमारे यहाँ बहुत डीप जानकारी चाहते हैं, तो वो हमसे नीचे दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। न्यू बैच जल्द स्टार्ट होने वाला है, वो हमसे अपनी कांटेक्ट करें, अपनी सीट को बुक करा सकते हैं।